नमस्कार, इस वीडियो में भारत के सुप्रसिद्ध मूर्तिकार Sankho Chaudhuri के बारे में हम लोग उनके काम और उनके जीवन के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। Sankho Chaudhuri भारत के एक प्रख्यात मूर्ति शिल्पी थे और इन्होंने जो अपना एक स्थान भारतीय कला के दृश्य कला में बनाया, उसमें इनका कोई और सानी नहीं रहा। इनका काम जो कि पूरी तरीके से अमूर्त शैली पर आधारित था, अपनी ही तरीका का एक प्रमाण प्रस्तुत करता है कि उन्हीं की श्रृंखला में कोई और अन्य मूर्तिकार खड़ा नहीं दिखता है। Sankho Chaudhuri का जो मूल नाम था वो नारा नारायण था और लेकिन उनकी जो पारिवारिक परंपरा थी उसकी वजह से उनका जो घरेलू नाम था शंखो, उसी की वजह से वे प्रख्यात हुए और जाने गए कला जगत में। तो Sankho Chaudhuri के जो गुरु थे वो भारत के प्रख्यात मूर्तिकार राम किंकर बैज थे और राम किंकर बैज के सानिध्य से ही उन्होंने मूर्ति शिल्प के जो थे बारीकियां सीखी और तकनीक सीखी। तो इस तरीके से शुरुआती दौर में इन्होंने जो अपने काम में एक स्टाइल था वो था क्यूबिज्म। क्यूबिज्म यानी घनवाद, एक पश्चिमी आंदोलन है, मुख्य शैली है, उसका प्रभाव इनके शुरू के कामों पर बहुत ज्यादा पड़ा था। और उसके बाद फिर वो स्टवन बाथी जो कि उनसे पेरिस में ये मिले थे, उसके काम से भी प्रभावित हुए थे। तो इस तरीके से भारतीय कला तत्वों के साथ उनकी कला में पश्चिमी कला तत्व भी झलकते हैं। और उन्होंने जो काम किया वो बहुत ही अलग-अलग मीडियम्स को लेकर काम किया, वाइड रेंज ऑफ मीडियम। तो इस तरीके से उन्होंने और बहुत ही विशाल आकार के रिलीफ बनाए। रिलीफ मतलब बहुत उभरे हुए मूर्ति शिल्प बनाए और साथ में अलग से स्वतंत्र रूप से अपने मूर्ति कला का काम भी उन्होंने किया। तो Sankho Chaudhuri का जो जन्म हुआ था वो एक संथाल परिवार में हुआ था और परगना जो कि अब बिहार में है वहां पर 1916 में हुआ था Sankho Chaudhuri। और उसके पश्चात वे जो शांति निकेतन में कला भवन है वहां से इन्होंने Fine Arts में डिप्लोमा लिया और बचपन से ही इन्हें चित्रकला के साथ साथ मूर्ति कला में रुचि थी। तो 1946 से ही Sankho Chaudhuri मूर्ति का कार्य करने लग गए थे। और क्योंकि 1945 में उन्होंने फाइन आर्ट जो था वो स्कल्पचर में डिस्टिंक्शन के साथ डिप्लोमा प्राप्त किया था वहीं से। <clears throat> अब इसी वर्ष यानी 1946 में Sankho Chaudhuri ने मेरठ के अखिल भारतीय कांग्रेस अधिवेशन की सुसज्जा का काम भी किया। इस प्रकार उनकी सहायता जो युद्ध के स्मारक बने थे 1945 में, उसके निर्माण के सिलसिले में उनको फिर नेपाल भी जाना हुआ था। और जितने भी युद्ध से संबंधित स्मारक बनाए गए, मेमोरियल बनाए गए नेपाल में, उसमें धातु से जो कास्टिंग की जाती है उसका अध्ययन उन्होंने वहां किया। और फिर उसके बाद वे यूरोप जाकर वहां पे पेरिस और इंग्लैंड में भी इन्होंने काम किया। इसके साथ ही उन्होंने तंजानिया में जो दार एक यूनिवर्सिटी है वहां पर Fine Arts पढ़ाया भी और वहां पर प्रोफेसर के रूप में नियुक्त हुए। 1980 की ये बात है। उससे पहले 1948 में भारत सरकार से उन्हें एक स्कॉलरशिप मिला था, फेलोशिप। उसके फलस्वरूप ही फिर वो मूर्तियों के निर्माण में पूरी तरीके से रम गए और संलग्न हो गए। उन्नीस सौ चौरासी की बात करें तो उन्नीस सौ चौरासी में केंद्रीय ललित कला अकादमी जो कि दिल्ली में है उसके वे कार्यकारी अध्यक्ष भी रहे। तो ये आप देखेंगे कि कार्यकारी अध्यक्ष कहें, चेयरमैन कहें, तो वहां पर वे नियुक्त हो गए। इसी प्रकार भारत सरकार द्वारा उन्हें 1971 में पद्मश्री से भी नवाजा गया। उसी के पश्चात नेशनल अवार्ड जिसे राष्ट्रीय पुरस्कार दिया जाता है, जो कि एक आर्टिस्ट को एक नेशनल लेवल का रिकॉग्नाइजेशन प्रदान करता है, तो ललित कला अकादमी दिल्ली द्वारा उन्हें राष्ट्रीय पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। इसके पश्चात फिलीपींस की यूनिवर्सिटी द्वारा उन्हें ऑनरेरी डिलिट की भी उपाधि प्रदान की गई थी। तो इस तरीके से मुंबई का जो था इंडियन स्कल्प्टर एसोसिएशन, उसके भी वे ऑनरेरी जॉइंट सेक्रेटरी रहे थे। और उन्नीस सौ सत्तानवे में एनजीएमए यानी national gallery of modern art New Delhi द्वारा उनके जीवन भर के कामों को लेकर एक रेट्रोस्पेक्टिव प्रदर्शनी का भी आयोजन किया गया। Sankho Chaudhuri क्योंकि संथाल परिवार परगना से बिहार से बिलोंग करते हैं, तो इसीलिए उनके कामों में जो था कि बहुत ही अलग-अलग तरीके की रेंज हमें नजर आती है और उन्होंने एक नई शैली और एक नए मीडियम के साथ खोजबीन की अपने स्कल्पचर्स में और एक स्ट्रॉन्ग लीनिंग टुवर्ड्स एब्स्ट्रैक्शन, यानी उनके पूरे के पूरे कामों में पूरी तरीके से गहराई से अमूर्तता हमें झलकती दिखाई देती है।
तो इस तरीके से अमूर्त मूर्ति शिल्पी के रूप में जब वे प्रख्यात हुए तो उन्होंने बहुत सारा काम किया, बहुत सारी प्रदर्शनियों में भाग लिया। 1945 के आसपास वे जब नेपाल गए तो रामकिंकर बैज को ही उन्होंने असिस्ट किया और मेटल कास्टिंग सीखा, जितने भी वॉर मेमोरियल उन्होंने बनाए थे वहां पे। और इस प्रकार वे बैज से तो बहुत ही ज्यादा प्रभावित थे और उनके कामों को असिस्ट भी किया करते थे। लेकिन इसी समय चौधरी ने अपना जो एक खुद का एक शैली जो था वो विकसित किया, अपने भावनाओं के अभिव्यक्त करने के लिए खुद का एक नया स्टाइल डेवलप किया। और इसी के साथ वे एब्स्ट्रैक्ट स्कल्पचर के स्कल्प्टर्स के रूप में जाने गए और उनके इन सभी कामों में बहुत ही ज्यादा रिदम हमें देखने को मिलती है। अब हम उनके काम और उनकी तकनीक के बारे में बात करें तो क्योंकि अलग-अलग तरीके के मटेरियल, जैसे उन्होंने ब्रॉन्ज में काम किया, उन्होंने पत्थर के साथ काम किया, वुड के साथ काम किया, लेकिन अलग-अलग तरीके के माध्यमों को लेकर वो हमेशा प्रयोग करते रहे और अलग-अलग टेक्निक्स का भी वे इस्तेमाल करते रहे, अलग-अलग शैलियों का भी इस्तेमाल करते रहे। उनके जो विषय थे उसमें सबसे ज्यादा फीमेल फिगर्स थे और उसके साथ ही वाइल्ड लाइफ भी हमें दिखाई देती है। तो इस तरीके से, और ये जो दिखाई देता है वो अमूर्त शैली में ही हमें झलक दिखाई देता है। और इस तरीके से उस वक्त जो एक एकेडमिक स्टाइल चली आ रही थी, जिसे हम कहेंगे कि नेचुरलिज्म जैसा एक कुछ वहाँ पे आंदोलन चल रहा था, तो उस एकेडमिक स्टाइल को छोड़कर इन्होंने अपना एक सिग्निफिकेंट नया स्टाइल डेवलप किया और अपनी पहचान बनाई। 1949 में वे यूरोप गए, वहां पे पेरिस, इंग्लैंड आदि जगह पर विजिटिंग आर्ट टीचर्स भी रहे, आर्ट सेंटर्स में उन्होंने काम किया। उसके बाद इटली, स्विट्जरलैंड, बेल्जियम, नीदरलैंड्स आदि कई ऐसे कला केंद्र हैं जहां पर उन्होंने अपने कला का प्रदर्शन किया और अध्ययन किया। तो इस तरीके से Sankho Chaudhuri ने न केवल उत्कृष्ट कार्य किया बल्कि अपने कार्यों को साधारण लोगों को दिखाने के लिए सामने भी लेकर आए और इसके लिए उन्होंने कई प्रदर्शनियों में भाग लिया, जैसे National Gallery of Modern Art की समसामयिक मूर्ति कला प्रदर्शनी, और उसके अलावा उन्नीस सौ तिरपन में से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक उन्होंने यूरोप में जो भारतीय कला प्रदर्शनी हुई आयोजित, उसमें उन्होंने भाग लिया। 59 के आसपास उन्होंने 20 कलाकारों की प्रदर्शनी में भी भाग लिया। इसके अलावा समय समय पर Sankho Chaudhuri देश विदेश की कला दीर्घाओं में अपने कार्यों का भी प्रदर्शन करते रहे।
ये देखेंगे हम उनके कामों की झलक हमें नजर आ रही है और इनके काम को देखकर हम साफ पता कर सकते हैं कि ये Sankho Chaudhuri का काम है, क्योंकि उस वक्त भारतीय आधुनिक कलाकारों में इतनी अमूर्तता के साथ कोई और कलाकार काम नहीं कर रहा था। ये Sankho Chaudhuri के और काम हैं और इन्हें उत्कृष्ट कार्य के लिए All India Fine Arts and Craft Society की ओर से गोल्ड प्लेक भी प्राप्त हुआ था। बहुत ही अमूर्तता के साथ इन्होंने साधारण से साधारण विषयों को भी अपने कामों में बहुत ही गहराई के साथ और सूक्ष्मता के साथ इन्होंने प्रदर्शन किया। Sankho Chaudhuri को पद्मश्री तो मिला ही, साथ में उन्हें अकादमी की रत्न सदस्यता भी प्रदान की गई थी 1982 में। ये इन्होंने अलग-अलग तरीके के मीडियम्स में काम किया। ये क्योंकि रामकिंकर बैज से प्रभावित थे तो उन्हीं के स्टाइल में ये इन्होंने थोड़ा-थोड़ा उन्हीं के मटेरियल को लेकर अपने काम में दर्शाया है। तो Sankho Chaudhuri के काम के बारे में कार्ल खंडालवाला ने एक बार टिप्पणी की थी कि वे एक साथ ही प्रयोगधर्मी, परंपरावादी और आधुनिक कलाकार हैं। वे हमेशा नए-नए प्रयोग करते रहते हैं। इसके बाद भी उनकी कला में स्पष्ट अभिव्यक्ति, आवश्यकता अनुसार हठ एवं मुखर व्यंजकता है। उनके जीवन का सच्चा अनुभव, गहरी दृष्टि और विषय के अंतरतम तक बैठने की क्षमता है। तो राम किंकर बैज से प्रभावित होकर उन्होंने जब मूर्ति शिल्प का काम शुरू किया, उसके पश्चात अपनी ही एक मौलिक शैली जो विकसित की वो हम इनके इन कामों में हम देख सकते हैं।